नमस्कार, मैं उदयनाथ, आप देख रहे हैं Expose India. भारत ने PAKISTAN से बड़ा बदला लिया है, पुलवामा का बदला एक बार फिर से ले लिया गया है। और मैं आपको बताऊं कि लगभग जो है साढ़े तीन बजे रात को जो हमारे विमान है वहां पर गए, बारह मिराज विमान गए और वहां पर लगभग एक हजार किलो का बम गिराया और सीधे सीधे PAKISTAN के ऊपर बड़ी चोट थी। और खास करके ये बहुत महत्वपूर्ण है कि न सिर्फ पीओके बल्कि PAKISTAN का जो सीमावर्ती इलाका है वो भी उसकी जद में आए। हमारे साथ बात करने के लिए कई लोग हैं। ध्रुव, ये बड़ी कार्रवाई है,
ये जश्न है सर, ये विजयदशमी का जश्न है। हमने जो है 40 का बदला 300 से लेकर लिया, ये जश्न है, इसको जश्न के रूप में मनाना चाहिए और निश्चित रूप से देश मना रहा है जश्न।
पूरे देश में एकदम से उल्लास है।
बिल्कुल बिल्कुल, पूरे देश में पूरी तरह से उल्लास है और जो हमारे भारतीय जवानों ने किया, सैल्यूट है उनको, घुस कर मारा है। और न सिर्फ पीओके बल्कि सीमावर्ती, आपने कहा सीमावर्ती इलाकों में भी PAKISTAN को सीधा सीधा चेतावनी दिया है और वहां आपात बैठक भी बुला ली गई है PAKISTAN, हालांकि वो इनकार रहा है इस चीज़ से, लेकिन फिर भी आपात बैठक बुला ली गई है। इसलिए मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा, आज खुशी का दिन है और सिर्फ खुशी होनी चाहिए।
तो पूरे देश में खुशी की लहर है। एक चीज और भी समझना जरूरी है कि इतनी जल्दी इतनी बड़ी कार्रवाई ये भारत सरकार और सेना के पराक्रम को दर्शाता है और यही वजह है कि पूरे देश में एक उल्लास का माहौल है, जैसे लग रहा है दिवाली मन गई है, क्योंकि कुछ समय पहले मातम का माहौल था जब चौवालीस जवान मारे गए थे, उनके परिजनों का रो रो कर बुरा बुरा हाल था। लेकिन पहली बार इतनी तीखी प्रतिक्रिया भारत सरकार की ओर से और इस तरीके से कि PAKISTAN सोच भी नहीं सकता था, और वह भी ध्रुव ऐसे माहौल में जब PAKISTAN को ये इल्म था, ये शंका थी कि भारत कार्रवाई कर सकता है, इसके बावजूद भारत का सीना जो छप्पन इंच का प्रधानमंत्री मोदी का सीना और हमारी सेना का बड़ा पराक्रम ही था कि घुस करके इतना बड़ा हमले को अंजाम दिया।
आप एनएसए को नहीं भूल सकते देव जी। अजीत डोभाल ने पूरे पूरे ये ऑपरेशन का उन्होंने संचालन किया बैठ करके और 12 दिन के अंदर बदला, जबकि दुश्मन पूरी तरह से सचेत था कि कभी भी कुछ भी हो सकता था। हम लगातार चेतावनी भी दे रहे थे और न सिर्फ भारत बल्कि पूरा विश्व चेतावनी दे रहा था कि भारत कुछ बड़ा करेगा। बावजूद इसके हम गए, अंदर गए, 300 को मारे और सही सलामत वापस आ गए।
हाँ, ध्रुव रोकूंगा मैं। प्रियंका, क्या लगता है कि वो बदला जो हिंदुस्तान को लेना चाहिए था PAKISTAN से वो ले लिया?
जैसा कि NARENDRA MODI कह, कह रहे थे कि एक सिर के बदले दस सिर लाएंगे, वो लिया गया है। सूत्रों के मुताबिक 200 से 300 से ज़्यादा आतंकी ढेर किए गए हैं। जो भारतीय से, सेना को छूट दी गई थी उसका फ़ायदा उठाया और सेना ने कार्रवाई जो की है उससे भारत में हर्ष भी है और उसके साथ साथ इसको बस पहल के तौर पर देखा जा रहा है। अब आगे की कार्रवाई अभी बाकी है।
नहीं, मैं मैं अपने दर्शकों को जरा बता दूं कि इस समय जो विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं उन्होंने ब्रीफ किया है कि मजहर मजहर सूद का जो ठिकाना था उसको हवाई हमले के जरिए उसको नेस्तनाबूद किया गया है और पूरी तरीके से ये कार्रवाई प्रोफेशनल आर्मी जो भारतीय सेना के
एक नई खबर आई है PAKISTAN से कि वहां पर रेलवे मंत्रालय ने एक महीने का जो है वो तेल वगैरह सब रख लिया है, क्योंकि उनको साठ परसेंट अंदेशा है भारत की युद्ध करने का।
हाँ और जैसलमेर, अपने दर्शकों को ये बता दूं, जैसलमेर जैसलमेर जो बॉर्डर है वहां पर पाकिस्तानी ड्रोन को हिंदुस्तान ने नष्ट किया है, क्योंकि वहां पर वो एक जानकारी ले रहे थे लेकिन उसको नष्ट कर दिया गया है। तो ये भी सोचना होगा कि PAKISTAN भी जवाबी हमला कर सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि पूरी तरीके से हमारी सेना, हमारी सरकार सब तैयार है।
मनोबल बढ़ा है देव जी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अब अब तो ये लगता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं।
ये पहली बार ही भरोसा पैदा हुआ है मृगेंद्र इस कार्रवाई के बाद, आपको लगता है?
देखिए सर सर ये कार्रवाई जो भी है, इस कार्रवाई के बाद बारे में हम बाद में जिक्र करेंगे, लेकिन एक बात देखना होगा कि जब PAKISTAN के प्रधानमंत्री इमरान खान बहुत बड़ी बड़ी बात कर रहे थे कि हम भी जवाब देंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन PAKISTAN को खुद का औकात आज मालूम चल गया होगा कि उसके घर के अंदर घुस करके जिस तरीके से 200 से लेकर के 300 आतंकवादियों को मारने का खबर आ रहा है, और कहीं ना कहीं यह एक संदेश भी है। और जैसा कि लोग कह रहे हैं कि इसको SURGICAL STRIKE टू के नाम से इसको लोग मतलब मीडिया में लेकर के आ रहे हैं, और बहुत सारी बातें चल रही थी कि आतंकवादियों को किस तरह जवाब दिया जाएगा, कहाँ जवाब दिया जाएगा, और प्रधानमंत्री NARENDRA MODI ने कहा था कब देंगे, कहाँ देंगे, कैसे देंगे, यह वक्त ही तय करेगा। और पूरे देश में एक खुशी का माहौल है।
जो देखिए मृगेंद्र ने सही कहा कि जो जो तय सीमा के अंदर जवाब देना बहुत बड़ी बात थी और यही वजह है कि पूरे देश में जश्न का माहौल है। मैं अपने लोगों से बात करूंगा, आप ये बताइए कि इस कार्रवाई के बाद आप क्या सोचते हैं कि लगा कि हिंदुस्तान में जश्न का माहौल है?
ये कार्रवाई एक बहुत ही अच्छी कार्रवाई है, आतंक के ऊपर एक चोट है ये, और ऐसा करना बहुत ज़रूरी था देश के माहौल को देखते हुए।
तो ऐसा करना बहुत जरूरी था क्योंकि सवा सौ करोड़ देशवासियों का मस्तक जो है कहीं ना कहीं शर्म से झुक जा रहा था और बार बार PAKISTAN जो है यही कर रहा था कि उसे यकीन था कि हिंदुस्तान की जो सरकार है, हिंदुस्तान है, ये कभी भी इस तरीके की बड़ी कार्रवाई नहीं कर सकती क्योंकि बिल पावर का भाव था। लेकिन पहली बार भारतीय सेना के इतिहास में पहली बार इस तरीके से हवाई सेना का इस्तेमाल ध्रुव हुआ है, कम से कम इस काम के लिए, SURGICAL STRIKE के लिए।
बिल्कुल, और हवाई जो हमारी हवाई सेना है, इसका उपयोग कारगिल में कम हुआ था, इकहत्तर के बाद लगभग इसका उपयोग कम हुआ था और लोग इसको आंक नहीं पा रहे थे। और आज हवाई सेना ने हमारी बताया कि नहीं,
और वायुसेना की हमेशा शिकायत, अपने दर्शकों से बताऊं कि इनकी हमेशा से शिकायत रही है कि उनका इस्तेमाल अब तक सही तरीके से नहीं हो पाया था। और पहली बार, और जब अभी इनका एक शो था उसमें उन्होंने कहा था कि अगर हमारा इस्तेमाल होता है तो हम बहुत बड़ी, और ये भी बताऊं अपने दर्शकों से बताऊं कि ये जो कार्रवाई थी वायुसेना के लिए बहुत छोटी कार्रवाई है, वायुसेना बहुत बड़े हमले की तैयारी के साथ तैयार है और इसलिए PAKISTAN को यह समझ लेना चाहिए कि इस तरीके का जवाब अब उसे और भी मिल सकता है अगर उसने कोई भी गड़बड़ी की।
जैसे मोहम्मद का सरगना अजहर मसूद का जो रिश्तेदार है यूसुफ मसूद, उसको भी मार दिया गया है। और एक और बात बहुत महत्वपूर्ण है कि ये जो दोनों आतंकवादी हैं, दोनों आतंकवादी सरगना हाफिज सईद और अजहर मसूद, ये छिप गए हैं। ये लोगों को ट्रेनिंग देते हैं। खुद का जो जान जब खतरे में जाता है तो खुद छिप जाते हैं।
तो आज चौदह फर, चौदह फरवरी को यह हमला हुआ था और आज 26 है। इतनी जल्दी भारत ने
बारह बारहवें दिन तेरहवीं कर दी हमने PAKISTAN की।
बारहवें दिन तेरहवीं कर दी और विदेश मंत्रालय ने भी साफ किया है कि नागरिकों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। सीधे सीधे जो हमला हुआ था वो ये था कि जैश के जो आतंकी ठिकाने थे उस पर हमला था। लेकिन इसके आगे मैं जानना चाहता हूं कि ये कितना,
एक जश्न की बात और बता दूं, एक जश्न की बात और बता दूं, अभी कुछ दिन पहले, दो चार दिन पहले मसूद अजहर का एक वीडियो आया था और वो PAKISTAN सरकार को और भारत सरकार को दोनों को चेतावनी दे रहा था। आज उसको व्यक्तिगत नुकसान हुआ, उसका सगा साला मारा गया है, उसका सगा
तो ये बड़ी क्षति ये भी है। भारतीय हमले में जो है मसूद का, यूसुफ अजहर का भी कैंप उड़ाया गया है, ये भी बहुत बड़ी खबर है। लेकिन आज पूरे देश में जश्न का माहौल है और आप हिंदुस्तान में कन्याकुमारी से लेकर KASHMIR तक कहीं भी जाइए इसकी चर्चा हो रही है और ये कहने में कोई गुरेज नहीं है कि हम कहते हैं, Expose India कहता है कि शुक्रिया देश की सेना, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर एक और बात है, जो हाउस द जैश कहने वाले लोग थे अपने देश में, तमाम सारे लोग हाउस द जैश, और बहुत सारे ऐसे भी लोग थे अपने देश में जो PAKISTAN के साथ खड़े हो जाते थे, आतंकवादियों के साथ खड़े हो जाते थे। आज वो क्यों नहीं पूछ रहे कि हाउस द जैश, देश बता रहा है ना कि
ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये समय हमारे जश्न का है और इसमें कोई दो राय नहीं कि सवा सौ करोड़ देशवासी आज जश्न में डूबे हुए हैं। प्रियंका, आपको क्या लगता है कि जश्न मन गया?
अभी सर शुरुआत है, अभी देखना है कि आगे की कार्रवाई क्या होती है। जैसा कि सोशल मीडिया पे चल रहा है, कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़ा होने वाला है। ये बड़ा हुआ नहीं है क्योंकि अभी मसूद अजहर बचा हुआ है, तो अभी देखना है कि आगे की कार्रवाई क्या होती है। मगर फिर भी ये पहल से काफ़ी ज़्यादा संतोष मिला है और देखा जाए तो भारतीय सेना ने जो तुरंत कार्रवाई की है उससे काफ़ी ज़्यादा खुशी का माहौल है।
एक चीज और भी है कि ये ये जब इस तरीके की घटना होती है ध्रुव, तो ये कहीं ना कहीं पाकिस्तानी सेना के मनोबल को तोड़ने वाली है कि हम आपके अंदर घुसे, न सिर्फ पीओके बल्कि PAKISTAN का जो सीमावर्ती इलाका उसमें भी घुसे हैं। तो ये बहुत बड़ी कार्रवाई है मेरे हिसाब से।
चुनौती देकर घुसे हैं, वो हमेशा पीछे से घुसे हैं, बिना बताए घुसे हैं। हमने चुनौती, मैं हम चुनौती देख बारह दिन से चुनौती, मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ हिंदू जो है संस्कृति है, हमारे भारत देश संस्कृति है कि हम जो है अपने जवानों को तेरह दिन बाद जो भी मरता है उसको तेरह दिन बाद उसकी तेरहवीं करते हैं। आज तेरहवां दिन है।
तो PAKISTAN की तेरहवीं हुई है, ये कह रहे हैं।
हमारे हमारे जो शहीद हुए उनके परिजनों के आज तेरहवीं होगी और आज तेरहवीं के दिन हमने PAKISTAN को जो सबक सिखाया है, निश्चित रूप से शहीदों के परिजनों के कलेजे को ठंडक पहुंची होगी। देव जी
तो आज ये पहली बार है जब हिंदुस्तान जश्न मना रहा है, वो भी बिना दिवाली के, और क्रिकेट की बात नहीं है। ये अजीब बात है कि आज PAKISTAN के प्रधानमंत्री जो है क्रिकेटर हैं, लेकिन खेल भारत ने खेला है और ऐसा खेल खेला है कि उनको आजीवन ये सोचना, जब तक वो रहेंगे उनको सोचना पड़ेगा कि भारत ने चढ़ के उनके ऊपर कार्रवाई खेला है।
फ्रंट फुट पे खेला है देव जी, फ्रंट फुट पे खेला है और पहली बाल पे छक्का मारा है, इसमें कोई दोरा नहीं। आज तो खुशी है, जश्न मनाना चाहिए।
तो देखिए, जिन विमानों से गोलाबारी हुई और एक हजार किलो का बम अगर गिरता है, मैं आपको दर्शकों को बताऊं कि जब बम अमूनन जो होता है एक या दो मिनट में ही गिरा दिए जाते हैं, लेकिन अगर 21 मिनट तक बम गिराए जाते रहे तो इसकी भयावहता तो बहुत ज्यादा है ध्रुव।
बिल्कुल भाई, 21 मिनट तक पाकिस्तानी सेना कहाँ रही? बताते हैं उनके एफ सोलह जो विमान वो भाग खड़े हुए, यह सोलह विमान आए लेकिन मिराज के सामने टिक नहीं पाए और ये भारतीयों की जीत है, भारत की जीत है, सेना की जीत है, इसमें कोई दोरा नहीं।
मिराज की बात हो रही है, मैं मिराज के बारे में अपने दर्शकों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं कि आ, ये वही कंपनी है जिसने राफेल को बनाया है, जिसे लेकर भारतीय राजनीति आज भी गरमाई हुई है। मिराज 2004 जनरेशन का मल्टी रोल सिंगल इंजन लड़ाकू विमान होता है। इसकी पहली उड़ान साल 1970 में आयोजित की गई थी। यह फाइटर प्लेन अभी लगभग 9 देशों में अपनी सेवाएं दे चुका है। और एक और खास बात जो हम चर्चा कर सकते हैं कि धनोआ जो सेनाध्यक्ष हैं वायुसेना के, वायुसेना अध्यक्ष हैं, कारगिल में इन्होंने ही बम बरसाए थे और इन्हीं को कमान दी गई, इन्होंने फिर से दोबारा। इसको कितनी बड़ी घटना मानते हैं?
सर, इसको बहुत बड़ी घटना मानते हैं। और कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ कि कोई भी अगर सैन्य कार्रवाई होता है तो उसमें वायु जो सेना है, वायुसेना जो भी खास करके अपना कार्य करती है, जो भी कार्रवाई करती है, उसका बहुत बड़ा योगदान होता है। आप किसी भी देश को देखिए, इस समय अपने वायुसेना पर बहुत ज़्यादा फोकस करता है और हमारी वायुसेना इतनी सुदृढ़ है कि पूरे, मैं कहता हूँ विश्व में अगर आप उठा करके देखेंगे तो किसी को भी जवाब देने के लिए हम सक्षम है।
बिल्कुल, दुनिया के सबसे ताकतवर सेनाओं में से एक है भारतीय वायुसेना कम से कम। और इसके बारे में बताऊं कि भारतीय वायुसेना द्वारा संचालित लगभग इक्यावन मिराज 2000 विमानों को एक बेटे को उन्नत के लिए फ्रांस से 1.9 मिलियन डॉलर का समझौता किया गया था। और राफेल को लेकर के भी चर्चा हो गई है और लोग कह रहे हैं कि कल ही प्रधानमंत्री ने कहा था कि एक परिवार है जो राफेल को नहीं आने देना चाहता। क्या संकेत इसके समझे?
आज राजनीति की बात मत करिए, आज तो सिर्फ ये अभी भी जो खबर आ रही है कि कुरैशी जो है PAKISTAN के विदेश मंत्री हैं, वो कैबिनेट की मीटिंग में घबराए हुए पहुंचे हैं, उनकी हालत खराब है, उनको साठ परसेंट डर है कि भारत हमला कर देगा। PAKISTAN अपने अस्तित्व को लेकर परेशान है। आज खुशी का दिन है, कोई राजनीति नहीं।
चौदह चौदह फरवरी को जब ये कांड हुआ, उसके तुरंत बाद जो है आ, पानी बंद करने की बात आ गई। उसके बाद जो है जो हुर्रियत के नेता थे उनसे सिक्योरिटी वापस ले ली गई। उसके बाद टमाटर आदि को लेकर के 200 प्रतिशत का जो वो, करा दिया गया। तो कार्रवाई लगातार हर दिन हो रही थी, लेकिन ये लग रहा है कि निर्णायक कार्रवाई थी। प्रियंका,
सर बिल्कुल निर्णायक कार्रवाई थी। जिस तरह से देखा जाए इमरान खान भी जिस तरह से चेतावनी दे रहे थे कि हम आपको चौ, आप हमें चौंकाएंगे नहीं, हम बदला ले लेंगे, आप किसी तरह की कार्रवाई, मीडिया भी
एक और चीज मैं बताता हूं कि जहां पर हमला हुआ है, उस्ताद गौरी समूह अजहर का साला था जो वहां पर मारा गया है यूसुफ, और ये बालकोट कैंप पीओके पीओके में है, यानी ये जो PAKISTAN अधिकृत KASHMIR है उसमें है, वहां पर ये हमला हुआ है। मौलाना यूसुफ अजहर और उस्ताद गौरी चलाता था इस कैंप को, और वहां पर जो हमारी इंटेलिजेंस थी उसको पूरी जानकारी मिल रही थी। उस्ताद गौरी मसूद अजहर का साला है। ये बहुत बड़ी घटना है क्योंकि ये उसको निजी चोट पहुंची है। और आ, हम Expose India के दर्शकों को बता दें कि बालाकोट कैंप जो PAKISTAN ऑक्यूपाइड KASHMIR में है, उसमें इस तरीके की कार्रवाई और PAKISTAN के अंदर घुस कर करके और उसके ठीक बॉर्डर पर इतना बड़ा इलाका 80 किलोमीटर का इलाका है और इतनी दूर गए, PAKISTAN सेना सो रही थी। आपको लगता है सो रही थी?
सोने का तो वो हम नहीं जानते हैं, सो रही थी क्योंकि PAKISTAN घबरा गई है। दूसरी चीज़, आज हम एक चीज़ ये पूछना चाहेंगे देव जी, पहली SURGICAL STRIKE का जो सबूत मांगते थे, आज उन पर उनके बयान को देखना बहुत दिलचस्प होगा। वो देंगे या घर में बैठे रहेंगे?
नहीं, राहुल गांधी का भी एक बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारे जाबाज पायलटों को बहुत बहुत बधाई, और उसके बाद केजरीवाल साहब का भी आया था, बहुत सारे लोगों का आता है, लेकिन आपने ही कहा था कि आज हम राजनीतिक बात नहीं करेंगे, लेकिन शौर्य शौर्य, दृढ़ता और पराक्रम की जो नजीर वायुसेना ने पेश की है वो हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़ी लकीर खींच दी गई है और PAKISTAN के लिए एक सबक कि अगर दोबारा ऐसा करोगे तो मारे जाओगे।
नहीं, उनके बयान को सुनने की इच्छा है।
ऐसा लगता है?
नहीं, ऐसा मुझे इसलिए नहीं लग रहा है क्योंकि ये तो अभी प्राथमिक कार्रवाई है। आप इसे अंत क्यों मान रहे हैं? अभी जो PAKISTAN का डर है, हो सकता है हमारी इच्छा हो। अभी तो 300 मरे, हो सकता है ये मामला 3000 में तब्दील हो। अभी तो हम जोश में हैं। आप अब इसका, इसको, ये हम, ये हमारी प्रथम कार्रवाई है।
तो ये भी है कि इस ऑपरेशन को लेकर के जो एनएसए वो लगातार संपर्क में थी और प्रधानमंत्री, ये भी बताया जा रहा है, हमारे सूत्रों ने बताया है कि प्रधानमंत्री एक एक मिनट की इंफॉर्मेशन चाहते थे इस पर कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, पूरी जानकारी ले रहे थे वो। लेकिन जब ये ऑपरेशन हुआ है तो तमाम लोगों के चेहरे पर संतुष्टि का भाव, और अभी जब बैठक हुई उसके बाद जो मंत्री निकल रहे थे, हमारे रिपोर्टर ने बताया कि वो किस तरीके से आत्मविश्वास दिख रहा था और कुछ करने का एक जो एक संतोष का भाव होता है कि नहीं, पहली बार हमने इतनी बड़ी कार्रवाई की है। और ध्रुव, एक चीज जानना चाहता हूं कि जब इतनी बड़ी कार्रवाई की छूट दी जाती है तो राजनीतिक नेतृत्व भी बहुत बड़ा जिम्मेदारी,
बहुत बड़ा, बहुत बड़ा कलेजा होना चाहिए, बहुत बड़ा रोल होना। और सच पूछिए तो जो लोग इससे जुड़े होते हैं, चाहे वो मौके पे हो ना हो, उनकी नींद हराम रहती है। वो रात भर सो नहीं पाते हैं। साढ़े तीन बजे रात की ये घटना है। साढ़े तीन बजे तक क्या आपको लगता है प्रधानमंत्री या एनएसए चीफ सोए होंगे? नहीं सोए होंगे। ये घटना तब तक नींद नहीं आई होगी उनको जब तक ये नहीं हमारे सारे सैनिक सकुशल वापस आ गए हैं।
और यही वजह है कि जो इसकी गंभीरता है कि देश भर में जितने भी वायुसेना के प्रतिष्ठान उनको अलर्ट रहने के लिए कर दिया गया, कह दिया गया है, हिंडन को भी अलर्ट बेस पर कर दिया गया है और PAKISTAN से निपटने के लिए पूरी तैयारी कर ली है। मृगेंद्र, ये बताइए कि अब आगे क्या हो सकता है?
सर आगे यही हो सकता है, जहां तक मैं देख रहा हूं कि जिस तरीके से अमेरिका ने कार्रवाई किया था ओसामा बिन लादेन पर, बिल्कुल इसी प्रकार से जैसे मोहम्मद के जो सरगना है अजहर मसूद, उन पर कार्रवाई होगा, हाफिज सईद पर कार्रवाई होगा, क्योंकि भारत चाहता है कि जो आतंकवादियों को पनाह देते हैं, आतंकवादियों को बनाते हैं, उनको सबसे पहले नेस्तनाबूद किया जाए। और जहां तक मैं समझ रहा हूं कि अगला कार्रवाई उन्हीं लोगों को निकालने का होगा, जिस भी बिल में घुसे होंगे उससे उनको निकाल करके उनको सबक सिखाया जाएगा और उनको जो है मौत के घाट उतारा जाएगा।
तो ये एक बड़ी कार्रवाई थी। प्रियंका, ये लगता है कि PAKISTAN कुछ कर सकता है हमारे खिलाफ?
क्या कर सकेगा सर? हाई अलर्ट जारी था। हाई अलर्ट की स्थिति में अगर भारत इतनी बड़ी कार्रवाई कर लेता है तो जब वो अलर्ट नहीं होंगे तो क्या कर लेगा, वहाँ क्या कर सकेंगे कहा नहीं जा सकता है। जैसे कि आत्मघाती हमला वो लोग करते हैं, मगर हम लोग जाते हैं सारे के सारे वापस सैनिक जिंदा वापस आते हैं। ये भी एक बड़ी जीत है कि हम लोग आत्मघाती हमला।
हाँ, ये एक ऑपरेशन की बहुत प्रियंका ने सही बात कही कि इस ऑपरेशन में भारत ने कुछ खोया नहीं है, बल्कि वो कुछ हासिल किया है जिसमें दमखम हम जिसका दिखाते रहे और हम कहते रहे हैं कि हमारी सेना इतनी स्ट्रांग है, इतनी प्रोफेशनल है कि बिना जान गंवाए भी इतने बड़े ऑपरेशंस को अंजाम दे सकती
अभी आपने एक चीज़ कही थी, वो अभी खबर आई है कि सिचुएशन रूम में रात भर मोदी जागते रहे और लगातार निगरानी करते रहे। और हमारी सेना सर देखिए बहादुर है, अगर कोई पीछे, पीछे से घुस के ना मारे तो हमारी सेना का मुकाबला दुनिया में कोई कर नहीं सकता।
और शायद यही वजह है कि PAKISTAN इसीलिए आतंकी घटनाओं को अंजाम देता है, क्योंकि सीधे सीधे वो लड़ने की हिम्मत नहीं रखता।
छद्म युद्ध करता, सिर्फ छद्म युद्ध करता PAKISTAN, सीधे सीधे जब भी लड़ा है मुंह की खाया है। ये गवाह है आज़ादी के बाद से अब तक जब से PAKISTAN बना है तब से आज तक यह, यह इस चीज़ बात का गवाह है कि PAKISTAN जब भी लड़ा है सामने से भागा है।
तो सामने सामने जब भी PAKISTAN से लड़ाई हुई है उसे हार मिली है। और अब जबकि 26 तारीख को इस इतने बड़े हमले को अंजाम भारतीय वायुसेना ने दिया है, पूरे देश को गर्व है, फक्र है और हम सीना चौड़ा करके कह सकते हैं कि हमारे देश की एक ऐसी सरकार है जिसने इस निर्णय को लेने में एकदम से संजीदगी दिखाई और सेना ने इसको कामयाब बनाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी। देखते रहिए Expose India.
The breaking news.
आपको क्या
माता की।